Hello friends, welcome back to our channel. आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं GDS to MTS आज जो पेपर हुआ था राजस्थान सर्कल ने, वो आज सॉल्व करने वाले हैं। इस वीडियो में हम डिपार्टमेंटल पोर्शन ही सॉल्व करेंगे, साथ ही साथ जीके के क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे। आपको अगर मैथ के क्वेश्चन है तो उसके लिए हमने आंसर किया ऑलरेडी हमारे ग्रुप पे डाल दिए हैं, आप वहां से चेक कर सकते हैं। ये राजस्थान सर्कल द्वारा कंडक्ट किया हुआ सीरीज ए का पेपर है। तो शुरू करते हैं बिना किसी देरी किए। Question number one, what is a fee for issue of duplicate passbook? यानी कि डुप्लीकेट पासबुक बनवाने के लिए जो निर्धारित फीस है वो कितनी है? ये ten rupees, forty rupees, twenty rupees या फिफ्टी रुपीज़। तो जो डुप्लीकेट पासबुक कराना है तो उसके लिए आपको जो है फीस है वो फिफ्टी प्लस जीएसटी है, उसके ऊपर जीएसटी भी लगेगा। तो इसका सही आंसर है आंसर डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number two, public provident fund PPF account can be extended in the one strength for the how many years? यानी कि जो भविष्य निर्वाह निधि खाता है उसे पूर्ण अवधि होने के बाद एक साथ, यानी कि एट ए वन टाइम उसे एक्सटेंड किया जाता है, वो किस, कितने वर्ष के लिए? तो one year, ten year, five year या फिफ्टीन ईयर। तो जो पीपीएफ को एक्सटेंड किया जाता है वो, वो एट ए टाइम पाँच साल के लिए किया जाता है। तो इसलिए इसका सही आंसर है आंसर बी। नेक्स्ट देखते हैं question number three, what can be the maximum investment by an individual in monthly income scheme MIS? जो एमआईएस है किसी व्यक्ति द्वारा मासिक आय खाते में अधिकतर कितना निवेश किया जाता है? अगर वो सिंगल है तो उसके लिए फोर फिफ्टी, अगर वो संयुक्त खाता खोलता है तो उसके लिए नाइन लाख। तो यहाँ सिंगल पूछा है तो इसका सही आंसर रहेगा answer C, four four point five lakh. Next देखते हैं question number four, premature closure of monthly income scheme MIS account is allowed after how many years? यानी कि जो डाकघर का मासिक आय योजना का खाता है वो कितने वर्ष के बाद असामयिक बंद करने की अनुमति है, यानी कि उसे प्रीमेच्योरली क्लोज कर सकते हैं। तो जो मंथली इनकम स्कीम का अकाउंट है वो हम एक साल बाद ही बंद कर सकते हैं। तो इसलिए इसका सही आंसर है answer A one year. Next देखते हैं question number five, what is the minimum amount for opening of saving bank account? तो ये सेम क्वेश्चन हमने पिछली वीडियो में देखा था कि मिनिमम अमाउंट जो है वो कितनी है, अब फाइव हंड्रेड रुपीज है, इसलिए इसका सही आंसर रहेगा आंसर बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं question number six, what is the annual premium to get life insurance of rupees two lakh in Pradhan Mantri Jeevan Jyoti Bima Yojana? अगर आप जीवन ज्योति बीमा योजना में इंश्योरेंस कवर करना चाहते हैं तो उसके लिए जो वार्षिक देय कितना है, तो उसके लिए जो प्रीमियम है वो थ्री हंड्रेड थर्टी।
अगर आप P M S B Y करते हैं तो उसके लिए ट्वेल्व रुपीज़ पर ईयर, पर अगर आप P M J J Y करते हैं तो उसके लिए तीन सौ तीस रुपये। नेक्स्ट देखते हैं question number seven, what can be the maximum weight of inland letter card. Inland अंतर्देशीय पत्र का अधिकतम भार कितना हो सकता है? फाइव ग्राम, फिफ्टीन ग्राम, टेन ग्राम या ट्वेंटी ग्राम। तो उसका अधिकतम भार जो है वो फाइव ग्राम होना चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं question number eight, what can be the maximum length of parcels. What can be the maximum length of parcel. जो पार्सल की जो अधिकतम लंबाई है वो कितनी होनी चाहिए? वन मीटर, थ्री मीटर, टू मीटर या फोर मीटर। तो जो उसकी अधिकतम लंबाई है वो एक मीटर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, इसलिए इसका सही आंसर है आंसर ये। नेक्स्ट देखते हैं question number nine, what can be the maximum weight of book packet. Book packet का अधिकतम भार कितना होना चाहिए? दो किलो ग्राम, फोर के जी, थ्री के जी या फाइव किलो के जी। तो इसका अधिकतम भार जो है वो है फाइव के जी। नेक्स्ट एक question number ten, who can the maximum weight, what can be the maximum weight of speed post article. यानी कि जो अगर स्पीड पोस्ट वस्तु का भेजना है तो उसके लिए मैक्सिमम अधिकतम भार कितना हो सकता है? थर्टी के जी, फोर्टी के जी, थर्टी फाइव के जी या फोर्टी थ्री। तो स्पीड पोस्ट का जो अधिकतम भार है वो है थर्टी फाइव के जी। नेक्स्ट देखते हैं question number eleven, every letter packet और parcel has to be stamped with this stamp at least how many post office. अगर आपको कोई लेटर पोस्ट करना है तो उसे मिनिमम जो है वो दो पोस्ट ऑफिस की डाक मोहर लगानी जरूरी है। कम से कम कितने डाकघरों की, तो दो डाकघरों की मोहर लगनी जरूरी है। तो इसका सही आंसर है answer A, two minimum two at least two post office. Next देखते हैं question number twelve, extra departmental branch post office are kept open for a maximum how many hours of day. जो extra departmental post office branch post office के जो बीपीएम्स है वो अपना ऑफिस मैक्सिमम कितने घंटे के लिए ओपन कर सक-, रख सकते हैं? मैक्सिमम जो है वो पाँच घंटे के लिए और मिनिमम जो है वो चार घंटे के लिए, तो मैक्सिमम पाँच घंटे तक ओपन रख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं, postal department is under the administrative control of which officer. यहाँ आपको ऑफिसर पूछा गया तो सेम क्वेश्चन आया था जो तमिलनाडु सर्कल में, तो वहाँ डायरेक्टर जनरल ऑफ पोस्ट की जो है ऑप्शन नहीं था, तो यहाँ कंफ्यूजिंग है। तो इसका सही आंसर है answer A, director general of the post New Delhi.
नेक्स्ट देखते हैं question number 14, how many postal circle are in are there in the India. Bharat में कितने, कुल कितने पोस्टल सर्कल थे? तो इसका सही आंसर है आंसर डी 23। नेक्स्ट देखते हैं question number 15, Andaman and Nicobar island comes under the jurisdiction of which postal circle. Andaman और नि-, निकोबार द्वीप समूह किस पोस्टल सर्कल के अधिकार क्षेत्र में आते हैं? कर्नाटका, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु या आंध्र प्रदेश। तो ये है जो है वो वेस्ट बंगाल सर्कल के एडमिनिस्ट्रेटिव प्रशासनिक आधार अधिकार क्षेत्र में आते हैं, तो इसलिए इसका सही आंसर रहेगा answer C West Bengal. Next question number 16, when did the department post came into existence in its parent present form. अपने वर्तमान स्वरूप में डाक विभाग का कब गठन हुआ था? First October 1884, first October 1853, first October 1855 या 3 अक्टूबर 1852। तो जो डाक विभाग का अक्ट-, हुआ था गठन जो हुआ था फर्स्ट अक्टूबर 1854 में, तो इसका सही आंसर है आंसर ये। क्वेश्चन नंबर 17 देखते हैं, <clears throat> terms like value die and licence die are associated with which of the following. यानी कि वैल्यू डाई और लाइसेंस डाई जैसे शब्द निम्न-, निम्नलिखित किससे जुड़े हैं? सेविंग बैंक अकाउंट से, रजिस्टर आर्टिकल से, फ्रैंकिंग मशीन या फिलाटेलिक ब्यूरो। तो जो फ्रैंकिंग मशीन के साथ जो है वैल्यू डाई और लाइसेंस जो, जो फ्रैंकिंग मशीन का जो लाइसेंस है वो मशीन है वो वैल्यू डाई होती है और साथ ही साथ लाइसेंस डाई भी होती है। तो इसके लिए इसका सही आंसर है answer B franking machine. Next देखते हैं question number 18, what is the fee for recall of postal article. यानी कि कोई डाक वस्तु आपको वापस बुलानी है उसके लिए पोस्टल शुल्क कितना लगता है? R S nine rupees, R S six rupees या थ्री रुपीज़ या टेन रुपीज़। तो नौ रुपये, छः रुपये, तीन रुपये या दस रुपये। तो उसके लिए आपको जो है शुल्क है जो है वो सिक्स रुपीज़। अगर ये फॉरेन आर्टिकल है तो उसके लिए आपको थर्टी रुपीज़। नेक्स्ट देखते हैं question number 19, window delivery of an insured article will be made when its value is more than which of the following. अगर कोई बीमाकृत वस्तु है और वो विंडो वस्तु का मूल्य अधिक होने के पर विंडो डिलीवरी की जाती है, ऐसी कोई इंश्योर्ड आर्टिकल है जिसकी वैल्यू 500 से ऊपर है तो उसे जो है विंडो पे डिलीवर किया जाता है। इसलिए इसका सही आंसर है आंसर ए 500। नेक्स्ट देखते हैं question number 20, suggestion and complaint book is maintained by which of the following office. तो कहाँ मेंटेन किया जाता है? Head post office, circle office, branch post office या ऑल पोस्ट ऑफिस। तो जो complain and suggestion and complain book है जो एम एस नाइन्टी फोर, वो सभी जगह यूज़ किया जाता है और सभी पोस्ट ऑफिस में उसे रखा जाता है। तो इसका सही आंसर रहेगा answer D all the post office.
क्वेश्चन नंबर 21 देखते हैं, what is the weight limit of blind literature packet. जो ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट का भार सीमा, अधिकतम भार सीमा, भार सीमा कितनी है? 4 के जी, 20 के जी, 2 के जी या 7 के जी। तो जो ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट है वो हम ज़्यादा से ज़्यादा 7 के जी तक ही ट्रांसमिट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 22, which of the following can redirect by postal article. किसी भी डाक वस्तु को कौन रिडायरेक्ट कर सकता है? By office of posting, by office of destination, by any intermediate officer या नन ऑफ दिस। तो जो ऑफिस से अगर वो पोस्ट होकर आर्टिकल आगे जा चुका है तो जो ऑफिस ऑफ डेस्टिनेशन है वही उसे रिडायरेक्ट कर सकता है, इसलिए इसका सही आंसर है आंसर बी। नेक्स्ट देखते हैं question number 23, which of the following comes under first class mail. जो डाक की जो मेल्स के है फर्स्ट क्लास मेल और सेकंड क्लास मेल, तो उसमें फर्स्ट क्लास मेल कौन से आते हैं? लेटर्स, बुक पैकेट या letter card, letters, letter card या register newspaper, letter, post card या लेटर कार्ड, या letter blind literature packet and letter card. तो जो लेटर, पोस्ट कार्ड और लेटर्स कार्ड है वो फर्स्ट क्लास में आते हैं। बाकी की जो blind literature packets, register newspaper और बुक पैकेट है वो सेकंड क्लास में आते हैं, इसलिए इसका सही आंसर है आंसर सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं question number 24, the first class head post office situated at the headquarter of the head of the circle और where there is more than one H O, such head post office that one is attached to headquarter is termed as. अगर आपने वॉल्यूम 5 की जो डेफिनेशंस है वो जीपीओ की डेफिनेशन नंबर 6 अच्छी तरह से पढ़ी होगी तो इसका सही आंसर है answer B, general post office. First class head post office जो अटैच्ड विथ हेडक्वार्टर है उसे <clears throat> जनरल पोस्ट ऑफिस कहा जाता है। नेक्स्ट देखते हैं question number 25, due mail and sorting list of a particular post office is issued by whom. जो due mail and DMSL list है वो किसके द्वारा इशू की जाती है? The PM of concern post office, sub divisional inspector या superintendent of post office, assistant superintendent of. तो जो है संबंधित डाकघर के जो अधीक्षक है सुपरिटेंडेंट ऑफ पोस्ट ऑफिस वही डीएमएसएल इशू करते हैं, due mail and sorting list. Next देखते हैं question number 26, the unit bag office send its daily bag balance report to. जो यूनिट बैग ऑफिस यानी कि हर एक पोस्ट ऑफिस वो अपना डेली बैग बैलेंस है वो किसे इशू कर, किसे भेजता है? डिस्ट्रिक्ट बैग ऑफिस को, डीबीओ को। ये वॉल्यूम की डेफिनेशन नंबर 18 में दिया गया है, वहाँ से आप देख सकते हैं। What is full form of TMO, यानी कि टीएमओ का पूर्ण रूप क्या है? Transport mail office, transaction mail office, transfer mail office या ट्रांजिट मेल ऑफिस। तो टीएमओ का फुल फॉर्म है डी, ट्रांजिट मेल ऑफिस।
नेक्स्ट देखते हैं question number 28, a label tied on the top of the label bundle is called as which of the following? जो check list, uh, both A and B, check slip, none of the above, तो उसे हम चेक स्लिप कहते हैं। ये डेफिनेशन नंबर 25 में दिया गया है। जो लेबल टाई किया जाता है उसे चेक स्लिप कहा जाता है। नेक्स्ट देखते हैं question number 29, a station bundle contain which of the following? जो स्टेशन बंडल है उसमें क्या कंटेंट्स रहते हैं? स्टेशन बंडल में station register article, station unregistered article, only station register parcel या वैल्यू पेबल। तो जो डेफिनेशन नंबर 24 ए में दिया गया है स्टेशन बंडल, उसमें क्लियरली दिया गया है कि जो स्टेशन के अनरजिस्टर्ड आर्टिकल्स है वही स्टेट स्टेशन बंडल में रहते हैं, तो इसलिए इसका सही आंसर है आंसर बी। नेक्स्ट देखते हैं question number 13, a journey performed by a set और of set of a section travelling on duty from one end to its bit of the other is called. तो उसे क्या कहेंगे हम? उसे राउंड ट्रिप, इवेंट या नन ऑफ the, उसे ट्रिप कहा जाता है। डेफिनेशन नंबर 22। नेक्स्ट देखते हैं question number 31, the special kind of wool called pashmina is found in which of the part of India? जो कि पाश्मिना का पश्मीना नाम का जो वूल है वो कहाँ पाया जाता है? वो लद्दाख में पाया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं where the Palk Strait situated. तो पाल्क स्ट्रीट कहाँ पर है? जो बिटवीन इंडिया एंड श्रीलंका के बीच में है। नेक्स्ट देखते हैं question number 30, Bharatanatyam is dance from of which of state? तो इसका सही आंसर है answer B, Tamil Nadu. The famous artist Bismillah Khan was associated with which of the following? तो उस किस, किसके साथ एसोसिएट थे? वो शहनाई के साथ थे, इसलिए इसका सही आंसर है answer C. Question number 35 देखते हैं, which of the following article, which of the article of Indian constitution fundamental duties have been enumerated? तो किसमें किया गया है कर्तव्य का? तो इसका सही आंसर तो आपको देखना पड़ेगा। नेक्स्ट देखते हैं question number 36, the governor of state is appointed by, तो जो अपॉइंट किया जाता है तो भारत के राष्ट्रपति द्वारा किए जाते हैं। Next question number 37, who was the father of operation flood in India? तो जो ऑपरेशन फ्लड के कौन है? वो वर्गीस कुरियन जी है।
Which of the hardest element available in the earth, जो कि धरती पर सबसे कठोर तत्व कौन सा है? सोना, लोहा, प्लेटिनम या हीरा? तो सबसे कठोर है वो हार्डेस्ट डायमंड्स। नेक्स्ट देखते हैं question number 39, who was the first Tirthankara of Jains? Jain के प-, पहले तीर्थंकर कौन थे? वो ऋषभ पंत, भैरवनाथ, जगन्नाथ या कालीनाथ? तो वो ऋषभ पंत थे। Where did Mahatma Gandhi do his first satyagraha in India? तो जब महात्मा गांधी ने पहला सत्याग्रह किया था वो चंपारण्य में किया था। बाकी के मैथ के क्वेश्चंस की जो आंसर की है आपको ग्रुप पे अवेलेबल है, वहाँ से आप देख सकते हैं और कंफर्म कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बाय।